अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम मसूर की दाल से बहुत ही ज़बरदस्त से टू स्टेप करेंगे। लिक्विड फॉर्म में हम पेस्ट भी रेडी करेंगे, मास्क भी बनाएंगे। तो आपने वीडियो स्किप नहीं करनी है, दोनों स्टेप बहुत ही अहम हैं और बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा स्टेप्स को फॉलो करके। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। ये देखें, इस तरीके का Facepack बनाएंगे मसूर की दाल से आज हम। मसूर की दाल खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है और Facepack लगाने में उतनी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। इसमें विटामिन सी भी बहुत मिकदार में मौजूद होता है। डॉक्टर्स भी रेकमेंड करते हैं कि आप हफ्ते में तकरीबन एक बार तो लाजमी सब दालों को अपने खाने में शामिल कर लेना चाहिए। दालों से हमें काफ़ी प्रोटीन्स मिलती हैं। तो चलिए अब पहला स्टेप हम स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने मसूर की दाल ले ली है, ये आप देख सकती हैं। खाने से तो दाल हमारे जिस्म को प्रोटीन्स मुहैया करती हैं, लेकिन आज हम जब Facepack बनाएंगे, इसको अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे तो हमारी स्किन को भी काफ़ी ग्लो मिलेगा, काफ़ी फेयरनेस मिलेगी और स्किन बहुत ही ब्राइट हो जाएगी, टाइट हो जाएगी, बहुत ही खूबसूरत सी हो जाएगी हमारी स्किन। आपने क्या करना है, दो चम्मच मसूर की दाल लेनी है। जितना पेस्ट आपने रेडी करना है उत-, उसी हिसाब से दाल ले लीजिए। मैंने यहाँ पर दो छोटे चम्मच ले लिए थे और दो घंटा पहले मैंने इसको भिगो के रख दिया था। आप देख सकती हैं इजीली ये टूट रही है। इसी तरीके की हमें चाहिए थी, वो खुश्क है और ये वाली मैंने भिगो के पहले से ही रख दी थी। अब मिक्सी में इसको डाल लेंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और आप इसमें पानी भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से वॉश करके पानी से फिर मैंने इसको गुलाब जल में भिगो दिया था। अर्के गुलाब में इसको मैंने भिगो दिया था और उसी अर्के गुलाब में मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी अच्छे से। अर्के गुलाब हमारे फेस को बहुत ही खूबसूरत सी लुक देता है, टाइट करता है हमारे फेस को और शाइन भी देता है और ग्लो भी देता है। तो देखिए यहाँ पर पेस्ट हो गया है रेडी। मैंने ग्राइंड करके उसको बिल्कुल पेस्ट बना लिया है और यहाँ पर डबल मलमल का कपड़ा रख लिया है मैंने और जिस बर्तन में हमें छानना है उसके ऊपर हम रख सकते हैं इसको इस तरीके से और निकाल के हमने इस पेस्ट को ना छान लेना है अच्छे से। ये देख सकती हैं कितनी ज़बरदस्त थिक इसकी वो फॉर्म आ गई है हमारे पास। लेकिन जो इसका पेस्ट है हमें सिर्फ इसका लिक्विड अलग कर लेना है और ये जो ऊपर का पेस्ट होगा इसको भी हम वेस्ट नहीं करेंगे। इससे आज हम Face Mask बनाएंगे और जो हमारा लिक्विड फॉर्म में है ये जो हमारे पास आ जाएगा इसका भी हम लिक्विड जो है जेल टाइप बनाएंगे फेस पर अप्लाई करने के लिए। तो ये देख सकती हैं आप अच्छे से आपने इसका जो रस है निचोड़ लेना है, निकाल लेना है एक बर्तन में इसको अलहदा से। तो देखें यहाँ पर काफ़ी अच्छा पेस्ट मेरे पास आ गया है, बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में है। ये देख सकती हैं आप, बहुत ही ज़बरदस्त सी जो है रेमेडी बनेगी आज हमारी। तो इस तरीके से देखें झाग को आपने अलग कर देना है। आप थोड़ी देर के लिए रखेंगी, झाग वैसे ही ख़त्म हो जाने हैं। अब जो हमने इसमें निकाला था पेस्ट, जो हमारे पास दरदरा टाइप ये जो मसूर की दाल बच गई थी उसका हम इस तरीके से पेस्ट बनाएंगे। ये देखें मैंने यहाँ पर निकाल ली है ये दाल और इसको निकालने के बाद मैं इसमें क्या ऐड करने वाली हूँ, इससे हम क्लिनजिंग करेंगे अपने फेस पर अप्लाई आप बिला झिझक कर सकती हैं, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर मैंने कच्चा दूध ले लिया है RawMilk और इसको मैंने तीन टेबल स्पून इसमें ऐड करके जितना मतलब आपका पेस्ट है उतना आप इसमें ऐड कर लीजिए और इस मिक्सचर को अच्छे से इस तरीके से देखें मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आप इसको अपने फेस पर, हैंड पर अप्लाई कर लीजिए और थोड़ा थोड़ा रैप करते हुए इसको क्लींजिंग कर लीजिए। इससे यकीन जाने आपका फेस में जितने भी डार्क स्पॉट, इसकी धूल मट्टी, ओपन स्पॉट सब इसमें रिमूव हो जाएंगे। इसके एक बार अप्लाई करने से काफ़ी अच्छा ग्लो आपको मिलने वाला है और स्किन आपकी बहुत ही ज़बरदस्त सी हो जाएगी, ग्लो भी करेगी और आपकी स्किन जो है नीट क्लीन भी हो जाएगी। आपने इस तरीके देखें जैसे हम मसाज करते हैं ना स्क्रब का, तो स्क्रब का ही काम करना है इसने। स्क्रब की तरह आपने इसको रैप करते हुए अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई करते रहना है। तकरीबन पाँच मिनट मैंने ये मसाज किया है। यहाँ पर मैंने स्पीड इसकी फास्ट कर दी है ताकि आपका भी टाइम ज़्यादा ना ले सकूँ और इस तरीके से आपको बता भी सकूँ कि गोल रैप करते हुए आपने अपने फेस पर जैसे हम फेशियल करते हैं उसी तरीके से आपने अप्लाई कर लेना है अपने फेस पर। ये देख सकती हैं आप दरदरा टाइप है, जो हमने पेस्ट छान कर अलहदा किया था ये वही है। इसमें हमने RawMilk ऐड किया है और कुछ भी नहीं किया है। पहले आपने अपने फेस को इस तरीके से देखें अच्छे से रैप करते हुए ना अपना फेशियल फॉर्म में इसको ले आना है। इस तरीके से जैसे हम फेशियल करते हैं ना उस तरीके से आपने स्टेप बाय स्टेप इसको पाँच मिनट करना है रेगुलर। तो यकीन जानिए बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलेगा आपको। महंगे से महंगे फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल भी आपको घर पे ही आप नेचुरल तरीके से फेशियल कर लीजिए। ये देखें हाथ कितने क्लीन हो गए हैं। हमारा फर्स्ट स्टेप जो है वो कंप्लीट हो गया है आपके सामने और इस तरीके से ग्लो भी आ गया है मेरे हैंड पर। अब हमने जो सेकंड स्टेप है ना, इसको लिक्विड फॉर्म में जो हमने मास्क बनाना है उसको बनाएंगे। अब हम इसमें ना क्या ऐड करेंगे, ऑलिव ऑयल।
तो जी ऑलिव ऑयल की जगह आप कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकती हैं अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो फिर, या फिर आप उसमें जो है बादाम का तेल भी यूज़ कर सकती हैं।
अब यहाँ पर मैं एक चम्मच भर के इसमें ऑलिव ऑयल का डाल दूँगी। ये देखें एक चम्मच पूरा आपने इस तरीके से भर लेना है, खाने का चम्मच जो होता है, और आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आपने इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। ऐसे नहीं कि तेल अलग और हमारा बैटर जो है वो अलग नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इक्वल फॉर्म में आना चाहिए ये बैटर हमारा। तो चलिए जब तक मैं इसको मिक्स करती हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर किया करें, शेयर भी कर दिया करें अपनी फैमिली फ्रेंड्स में अगर अच्छी लगे तो रेमेडी, क्योंकि ये रेमेडीज़ जो होती हैं आपके फेस को बिल्कुल नेचुरल तरीके से ग्लो देती हैं। फेस को थोड़ा टाइम लगता है लेकिन फेस बहुत खूबसूरत हो जाता है। अब हाफ चम्मच जो है ना मैं इसमें एलोवेरा जेल डाल दूँगी। ये देखें हाफ वही चम्मच जो हमने खाने का चम्मच पहले लिया था।
तो इस तरीके से बस इसको एलोवेरा जेल जो है हमारे फेस से जो है बहुत ज़्यादा ज़िद्दी दाग जो होते हैं, अगर हम इसको रेगुलर अप्लाई करें तो वो भी हमारे फेस से साफ़ कर देता है। इस तरीके से एलोवेरा जेल को भी मिक्स करना थोड़ा टाइम लगेगा मिक्स करने में, क्योंकि ये भी बिल्कुल अलग ही था इस बैटर के अंदर। मैंने देखें ऑफ कैमरा इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और देखें बैटर कितना खूबसूरत और ज़बरदस्त रेडी हो गया है यहाँ पर। तो चलिए इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स हमारा होगा, फिर हमारा ये बैटर कंप्लीट हो जाएगा। हाफ़ टी स्पून ग्लिसरीन ऐड कर रही हूँ। ग्लिसरीन के तो बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं और ख़ास तौर पर winter में, winter मास्क जब हम कोई भी रेडी करते हैं उसमें ग्लिसरीन ऐड ज़रूर करते हैं, क्योंकि ये हमारे सख्त और जो खुश्क हैंड हुए होते हैं सर्दी की वजह से, उनको सॉफ्ट बनाती है और ग्लो देती है। जो ब्लैक ब्लैक हमारा हो जाता है सर्दी की वजह से स्किन का कलर, उसको भी ग्लो देती है काफ़ी हद तक ये जो है ग्लिसरीन। तो चलिए हमारा बैटर जो है रेडी हो गया है अप्लाई करने के लिए। आप अपने फेस को पहले अच्छे से क्लीन कर लीजिए, फिर उसके बाद आप इसको अप्लाई कर लीजिए।
एक बार आप इस दोनों स्टेप को ज़रूर कीजिएगा, जो फर्स्ट हमने बनाया था मास्क बनाया था वो भी ज़रूर कीजिएगा, और ये जो हमने बैटर रेडी किया है ये भी ज़रूर कीजिएगा। अब आप इसी को किसी भी कंटेनर में डालकर अच्छे से फ्रिज में रख सकती हैं। तकरीबन आप एक हफ़्ता इसको इजीली यूज़ कर सकती हैं, ये ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी। आप फ्रिज में इसको स्टोर कर लीजिए। और ये देखिए कितना थिक और कितना खूबसूरत कलर आया है और बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट था इसका, मैंने यूज़ किया है इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत अच्छा लगना है। ये थोड़ी मेहनत कर लीजिएगा, लेकिन ये है कि बहुत ज़्यादा ग्लो मिलेगा आपको इससे, मसूर की दाल से। इसमें विटामिन सी होता है और इसमें प्रोटीन्स भी बहुत ज़्यादा होती हैं। ये देखिए मैंने इस तरीके से इसको जार में डाल लिया है और बस जब भी मुझे यूज़ करना होगा इस तरीके से मैं फ्रिज से निकालूंगी और इसको इस तरीके से अपने हैंड्स पर और जो है फिट पर अप्लाई कर लूँगी और फेस पर भी इसको अप्लाई कर लूँगी क्लीन करने के बाद। तो कैसी लगी आज की मेरी रेमेडी ज़रूर कमेंट में बताइएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।